नमस्कार, मैं advocate naresh_kudal आपका स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल vidhan ka gyan पर। दोस्तों, हमारे देश में हर साल करीब पाँच लाख एक्सीडेंट होते हैं, जिनमें करीब पाँच लाख लोग घायल होते हैं और एक लाख पचास हजार लोगों की मौत हो जाती है। आंकड़ों के बारे में और भी गंभीर बात यह है कि मरने वालों में अधिकतर लोग अठारह से पैंतालीस साल के बीच के होते हैं। ये वो एज ग्रुप है जिस पर उसके परिवार वाले सबसे ज़्यादा निर्भर करते हैं। कई बार तो ऐसा होता है कि घर के मुख्य कमाने वाले व्यक्ति की मृत्यु हो जाती है और उसका परिवार बड़े संकट में आ जाता है। हमारे देश में एक्सीडेंटल डेथ होने पर या फिर एक्सीडेंट में घायल होने पर क्षतिपूर्ति की राशि दिलवाने के लिए कानून बने हुए हैं, लेकिन उनकी जानकारी नहीं होने के कारण से काफ़ी लोग एक्सीडेंटल डेथ क्लेम पेश ही नहीं कर पाते हैं। कई बार तो जिस व्हीकल से एक्सीडेंट होता है उस व्हीकल का मालिक जिससे एक्सीडेंट हुआ है उस व्यक्ति को थोड़ी सी अमाउंट देकर अपना पीछा छुड़ा लेता है। दुर्घटना में जिस व्यक्ति की डेथ हो जाती है उसके परिवार वालों के लिए उसकी क्षतिपूर्ति तो किसी भी तरह से संभव नहीं है, लेकिन mact का क्लेम करके एक काफ़ी हैंडसम अमाउंट उस परिवार को मिल जाती है, जिससे काफ़ी हद तक उस परिवार को सहारा मिल जाता है। आज के वीडियो में हम एक्सीडेंटल डेथ या एक्सीडेंटल इंजरी होने पर क्षतिपूर्ति के लिए जो क्लेम पेश किया जाता है उसी के बारे में बात करने वाले हैं। टॉपिक आपके लिए, आपके मित्र, करीबी या किसी रिश्तेदार के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण हो सकता है। वीडियो के अंतिम भाग में हम ये भी बताएंगे कि एक्सीडेंटल डेथ के मामले में और क्षतिपूर्ति राशि की कैलकुलेशन कैसे की जाएगी, इसलिए वीडियो को पूरा अंत तक ज़रूर देखें और अगर वीडियो में दी गई जानकारी पसंद आए तो वीडियो को लाइक भी कर दें। टॉपिक शुरू करने के पहले यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी कर लीजिए और बेल आइकॉन को भी दबा दीजिए। एक्सीडेंटल क्लेम चाहे वह डेथ के संबंध में हो चाहे इंजरी के संबंध में, उसमें सबसे पहला स्टेप होता है एफआईआर। एक्सीडेंटल मामले में एफआईआर ध्यान से लिखवाई जानी चाहिए। एफआईआर में एक्सीडेंट की एग्जैक्ट लोकेशन लिखानी चाहिए और जिस वाहन से एक्सीडेंट हुआ है उसका नंबर भी एफआईआर में ही लिखवाया जाए तो बहुत अच्छा रहता है। कई बार एफआईआर अज्ञात वाहन के खिलाफ लिखवा दी जाती है और फिर बाद में किसी वाहन के नंबर उसमें ऐड करवाए जाते हैं। ऐसे मामलों में थोड़ी परेशानी हो सकती है। एफआईआर दर्ज करवाने के बाद पुलिस के द्वारा उस मामले में इन्वेस्टिगेशन किया जाता है और इन्वेस्टिगेशन ख़त्म होने के बाद जिस वाहन के द्वारा एक्सीडेंट किया गया है उस वाहन के ड्राइवर के खिलाफ चालान पेश कर दिया जाता है। हमें इस दौरान अनुसंधान अधिकारी के संपर्क में रहना चाहिए और हमें इस बात के लिए पूछते रहना चाहिए कि मामले में चालान कब पेश किया जाएगा। चालान कोर्ट में जैसे ही पेश होता है उस पूरी पत्रावली की सर्टिफाइड कॉपी हमें कोर्ट से ले लेनी चाहिए, क्योंकि क्लेम प्राप्त करने के लिए जो याचिका तैयार की जाती है वह उस पत्रावली में दिए गए तथ्यों के आधार पर ही तैयार की जाती है। क्लेम पेश करने के लिए सबसे पहला सवाल यह आता है कि क्लेम कौन सी जगह पेश किया जाए। इसके लिए क्लेम पेश करने के अधिकारी व्यक्ति के पास तीन ऑप्शन होते हैं। पहला ऑप्शन, जहां पर एक्सीडेंट हुआ है उस स्थान से संबंधित कोर्ट में क्लेम पेश किया जा सकता है। दूसरा ऑप्शन, जहां पे वह व्यक्ति जिसका एक्सीडेंट हुआ है या उस व्यक्ति के उत्तराधिकारी जहां रहते हैं उस जगह भी क्लेम पेश किया जा सकता है। और तीसरे ऑप्शन के रूप में जो अप्रार्थीगण हैं यानी ड्राइवर, वाहन का मालिक जिस स्थान पर रहते हों उस स्थान पर भी क्लेम पेश किया जा सकता है। लेकिन इन तीनों में से सुविधाजनक वही स्थान होता है जहां पर एक्सीडेंट जिस व्यक्ति का हुआ है वह व्यक्ति या उसके उत्तराधिकारी निवास करते हों। किसी भी एक्सीडेंटल क्लेम के मामले में सबसे पहली पार्टी ड्राइवर को बनाया जाता है, जिस ड्राइवर के द्वारा वाहन का एक्सीडेंट किया गया है। उसके बाद में उस वाहन का रजिस्टर्ड मालिक और उस वाहन की बीमाकर्ता कंपनी को भी मामले में पार्टी बनाया जाना जरूरी होता है। अधिकतर मामलों में एक्सीडेंट करने वाला वाहन बीमित होता है, इसलिए क्लेम का भुगतान बीमाकर्ता कंपनी के द्वारा ही किया जाता है। इस तरह से ड्राइवर, मालिक और बीमाकर्ता कंपनी को पक्षकार बनाते हुए या तो क्लेमेंट खुद क्लेम पेश कर सकता है या अपने वकील से पेश करवा सकता है। दुर्घटना क्लेम के मामलों में प्रक्रिया सिविल वाद की बजाय काफ़ी सरल भी होती है और कोर्ट्स के द्वारा भी एक्सीडेंटल क्लेम के मामलों को जल्दी से निपटाए जाने का प्रयास किया जाता है। कई जगह तो मोटर एक्सीडेंटल क्लेम ट्रिब्यूनल बनाए हुए हैं जिनके द्वारा केवल क्लेम केसेज की ही सुनवाई की जाती है, इसलिए ऐसी स्थिति में क्लेम की सुनवाई और भी जल्दी हो जाती है। अब क्लेम में मिलने वाली राशि की गणना को समझने के लिए हम इसे दो भागों में बांटेंगे, injured क्लेम और डेथ क्लेम। पहले हम बात करेंगे injured क्लेम के बारे में, यानी कि जिस व्यक्ति को सड़क दुर्घटना में चोटें पहुंची है उसके द्वारा किन किन चीज़ों बाबत क्लेम किया जा सकता है। injured व्यक्ति सबसे पहले तो अपने इलाज में लगने वाला पूरा खर्चा क्लेम के रूप में प्राप्त करने का अधिकारी होता है। इसके अलावा अस्पताल आने जाने का खर्चा, दवाइयों और पौष्टिक आहार का खर्चा, इलाज के दौरान अपने साथ अटेंडेंट रखने का खर्चा और इलाज के लिए उस व्यक्ति को जितने दिन अस्पताल में भर्ती रहना पड़ा है, प्रत्येक दिन के लिए पाँच सौ रुपये का खर्चा अलग से प्राप्त करने का अधिकारी होता है। injured को क्षतिपूर्ति के रूप में इन खर्चों के अलावा प्रत्येक चोट के लिए भी क्षतिपूर्ति मिलती है, जिसमें साधारण चोट के लिए दो से पाँच हज़ार रुपये और गंभीर चोट के लिए दस हज़ार रुपये मिलते हैं। लेकिन गंभीर चोट यदि फ्रैक्चर के रूप में है तो पचास हज़ार रुपये तक भी हर चोट के लिए मिलते हैं। इन सारी चीज़ों के अलावा जितने दिन injured व्यक्ति अपने काम पर नहीं जा सका और उस अनुपस्थिति के कारण उसे जो लॉस हुआ है, वह लॉस भी क्लेम करने का अधिकारी होता है। injured क्लेम के बाद में अब हम बात करेंगे एक्सीडेंटल डेथ के क्लेम के बारे में। एक्सीडेंट में किसी व्यक्ति की डेथ की स्थिति में उस व्यक्ति के उत्तराधिकारी और उस व्यक्ति पर आश्रित व्यक्ति लोग कोर्ट में क्षतिपूर्ति के लिए क्लेम पेश कर सकते हैं। डेथ क्लेम में भी यदि डेथ के पहले करवाए गए इलाज में कोई खर्चा हुआ है, वह सारा खर्चा उत्तराधिकारी प्राप्त करने के अधिकारी होंगे। इसके अलावा क्षतिपूर्ति की गणना के लिए मृतक के अंतिम संस्कार पर लगा हुआ खर्चा और मृतक की आय की क्षति और आश्रितों को हुई अन्य क्षतियों को कंसिडर किया जाता है। इन सभी में आय की क्षति सबसे महत्वपूर्ण होती है। आय की क्षति के कैलकुलेशन के लिए सबसे पहले तो कंसिडर होती है मृतक की एज, कि मृतक कितने वर्ष की आयु का था, और दूसरी बात कि वह कितने रुपए प्रतिवर्ष कमाता था। उसकी जो भी सालाना कमाई है उसमें से जो राशि वह खुद पर खर्च कर देता था वह राशि इनकम में से घटा दी जाती है। मान लीजिए यदि किसी मृतक के तीन उत्तराधिकारी हैं तो यह माना जाता है कि वह अपनी कुल आय का एक बट्टा तीन खुद पर खर्च करता था, और यदि उसके उत्तराधिकारी चार से छः हैं तो यह माना जाएगा कि वह अपनी कुल आय का 25% खुद पर खर्च करता था, और इस प्रकार से शेष बची हुई राशि को आधार मानकर कुल क्षतिपूर्ति की गणना की जाती है। मृतक की आयु के अनुसार उसकी आय को देखते हुए गुणक का यूज किया जाता है और मृतक की वार्षिक आय से 18 गुना तक राशि कोर्ट के द्वारा क्षतिपूर्ति के रूप में दिलवाई जाती है। अब इसी बात को एक उदाहरण से समझने का प्रयास करेंगे।
मान लीजिए किसी 25 से 30 वर्ष की आयु के आदमी की डेथ एक्सीडेंट में हो जाती है, जो 6 लाख रुपए हर साल कमाता था और उस पर चार उत्तराधिकारी या चार आश्रित हैं। ऐसी स्थिति में यह माना जाएगा कि वह अपनी कमाई का कुल 25 प्रतिशत खुद पर खर्च कर देता था, यानी कि खुद पर खर्च करने के बाद राशि बचती है चार लाख पचास हज़ार रुपये प्रतिवर्ष। और अब इस चार लाख पचास हज़ार रुपये प्रतिवर्ष को अठारह से गुणा किया जाएगा। चार लाख पचास हज़ार गुणा ग्यारह, सॉरी, गुणा अठारह बराबर इक्यासी लाख रुपए।
अब इक्यासी लाख रुपए में उस व्यक्ति की आय में भविष्य की संभावित वृद्धि के लिए 50 प्रतिशत और जोड़ दिया जाएगा। इस तरह से कुल रकम होगी इक्यासी लाख प्लस पचास प्रतिशत, यानी कि एक करोड़ इक्कीस लाख पचास हजार रुपए उस व्यक्ति के उत्तराधिकारियों को आय की क्षति के रूप में दिलवाए जाएंगे।
इसीलिए दोस्तों, यदि आपके किसी भी मित्र, परिचित, रिश्तेदार के साथ ऐसी कोई घटना हो जाए तो उसे इन तथ्यों की जानकारी ज़रूर दें और mact claim दिलवाने में उसका सहयोग ज़रूर करें। ऐसी ही उपयोगी जानकारियों के लिए बने रहिए हमारे साथ। मिलते हैं अगले वीडियो में।